अच्छा जी कैसे हैं आप लोग सब ठीक ठाक हैं खेरियत से हैं बच्चो चलिए माशालला अच्छी बात है आज हमारा समेस्टर जो है वो अलम्दल्ला स्टार्ट वो क्या है और मेरे साथ आप लों का यह पहला इंटरेक्शन है मतलब हमने इससे पहले आपस में कोई कोर्स नहीं पढ़ावा तो सबसे पहले मैं कोई की बात शुरू करने से पहले अपने आपको इंटर्द्यूश करा देती हूं थोड़ा सा मेरा नाम प्रिजर मसूद है और बैसे किली मैं फिजर केरापिस हूं के से मैंने ग्राडुएश में थीचिंग की और उस फोई ये वहाँ पर टीचिंग की है साथ में मैंने वहीं पे क्लिनिकल भी किया था जनाव होस्पतल में और उसके बाद अब और मुझे डेर साल हो गया यहां पर यूम्टी के साथ तो दर्म्यार में मैंने मांसर्स किया था रिपाई वो भी अलम्दुलैल्ला क्लिट हो चुका है तो बस चुटा सा इंट्रोडाक्शन है मेरा और कोई बहुत लंबी चौरी डिग्रीस तो खलाल है नहीं जब आल्ला देख अब तो फिर इंट्रोडाक्शन की तो लंबा हुआ करेगा आप लोग माशालला इस ताइम पर सिक्स्थ समिस्टर के अंदर हैं आई थिंक मैंने तलब नहीं का तो हमने जो चीज जो साब्जेक्ट हम पढ़ने जा रहे हैं दाट इस थेरा टू थेरपीटिक्स टू वन आप लोग पढ़ चुके हैं यानि के जो बेसिक्स हैं वो सारी आ हैं लैक, तरह पर टेक्सक्ता हैं, क्या टिस था श्रहाएं उनको हमने किसी तरा से करना है, अब कौन सी exercise आपने कब करनी है, किस patient को करनी है, अब जैसे दो लोग different है, दो लोग same नहीं है, इती तरह से दो patients पीचर हैं, वो same नहीं हो सकते, चाहे दो लोग same problem के साथ आएं, same kind of pain के साथ आएं, लेकिन उनका problem फरक हो सकता है, लेकिन उनका cause फरक हो सकता है, तो अगर उनक different treatment plan के साथ लेके चलना पड़ेगा, हम उनको same treatment plan नहीं दे सकते, तो कौन सी exercise आपने कब case patient को करानी है, ये चीजें अब हमने पढ़नी है, therapeutics two में, हमने therapeutics two में, हमने region wise जो है बो चलना है, ठीक है, पहले आपने basics पढ़नी है, one के अंदर, अब आपने region wise पढ़ना है, आपन joint wise पढ़ना है, उसकी problems पढ़नी है, उसकी different conditions पढ़नी है, उसकी फिर आपने treatment protocols पढ़नी है, ठीक है, basic guidelines आपने मेरा थाले first के अंदर, therapeutics one के अंदर पढ़नी है, के आपके different phases होते है, maximum protection phase है, minimum protection phase है, उसमें आपने क्या-क्या करना होता है, बट किस condition के अंदर आपने कौन, क पढ़नी है, किस range में करानी है, ये सारी चीज़ें अब हमने therapeutics two में पढ़नी है, ठीक है, इंशाला, और इसको हम भोशिश करेंगे कि अच्छे तरीके से इसको लेके चलें, और time पे हम उतना जो है अपना सारी assessments और जो कुछ भी है उसको cover करें, जादे लंबी बात मैं आज जो है वो कोई इसको कास कोई चीज जो है वो lecture को start नहीं करेंगे, हम इसको थोड़ा सा जो है वो introduction करेंगे, right now मेरे पास मैं आपके screen share करती हूं, हम discuss कर लेते हैं अपना work plan कि हमने पढ़ना पढ़ी होगी, यह ही आपकी textbook है, जो कि हाफ आपने पढ़ी है, हाफ अब आपने जो है वो पढ़नी है, और इसमें जो चीजें हम पढ़ेंगे, उसमें हमारे पास peripheral nerve disorders है, nerves के बारे में हमने पढ़ना है, basic जो पार्ट होगा या जो ज्यादा पार्ट आपका cover होने वाला है, वो है आपका spine का, spine is important, spine को हमने यहाँ पढ़ना है, उसकी treatments और इसकी different ज देखेंगे हैं, फिर आपके balance से related है, ठीक है, advanced functional training से related आपके कुछ चीजें होगी, फिर आपके पास जो है न, वो आगए यहाँ से आपके पास region wise आपका सारा techniques फिर हो जाएंगी, shoulder girdle के बारे में, elbow and forearm complex है, then wrist and hand है, फिर lower limb पे आ जाएंगे, तो hip joint complex है, knee joint है, ankle and foot है, और यह हमारा पस रहा हो, हमारा syllabus रहा हो, इंशाला इससे cover हो जाए, ठीक है, जर्म्यान में हमने assessments भी करनी है, assessments में ये चीज़ है, अभी मैं सिर्फ आपको roughly बता देती हूं, क्योंकि आपका assessment plan जो है न, वो बाकी जो जित्ते भी आपके sections है, उनको जो भी teachers पढ़ा रहे हैं, उनक आपके साथ share कर दूँ कि आपनों को पता हो, कि आपने किस तरह से चीज़ों को लेके चलना है, roughly मैं आपको बता देती हूं, कि final आपको 40% का होगा, ठीक है, final return है, वो आपको 40% का है, on campus और online फिलाल इसकी बहरत हम नहीं करेंगे, वो हमें बात में पता चल जाएगा, लेकि आपके 60% है, वो सारे के सारे आपके session है, उसके अंदर आपका वाइवा भी होगा, उसमें आपके assignments भी होगी, presentations भी होगी, उसमें आपकी class participation भी आजाएगी, उसमें आपके short tests या quizzes type, scenario-based या MCQs, वो जिस तरह से भी हमें directions होंगी, हम उस तरह से करेंगे, लेकिन ये सारी ची Right now, हम कोशिश करते हैं कि इस जो पहलाल की जो class है हमारी, उसमें हम जो तुमोटी ये जो चीजें है, इनको discuss कर लें, ताकि हमें पता हो कि हम जो चीजों को लेके कैसे चलना है, practicals, labs इसके अंदर होगी, क्योंके ये आपका manual से related subject है, ठीक है, यानि आपकी जो techniques है, obviously सारा आ तो definitely, definitely इसमें आपका lab work होगा, lab work हम साथ के साथ करेंगे, या at the end हमने करना होगा, हम उसके लिए lab arrange करेंगे, ठीक है, वो किस तरह से होगा, वो hybrid mode पर होगा, वो आपको on campus बुलाया जाएगा, वो किस तरह से होगा, ये साथी चीजें जो है ना, ये थोड़ी बात की बाते जो covid की situation है, वो भी बहुत अजीब की है, secondly हमारे जो मुर्ट में right now स्यासत चल रही है, वो भी बड़ी अजीब तरह की चल रही है, तो conditions और situations जो है ना, वो highly unpredictable हैं कि अगले दिनों में क्या होने वाला है, तो right now मैं उसके कोई comment ही कर सकती, कि आप लाब work कब करना है, और वो क किसी तरह सकता है, ठीक है बड़ हम करेंगे जो इंशाला हम इसको जल्दी जो है को करने की कोशिश करेंगे, और जित्ती जल्दी हो सका हम इसको cover करने की कोशिश करेंगे, अच्छा अब जो important चीज़ मैं आप से discuss करना चाहा रही हूँ वो ये है, कि क्योंकि मेरे साथ आप लाइक मैं शूब शूब इस तरह से लेकर चाहती हमाँ, तो परेशान होएं कि इस बित नहीं हैं बिलकुल भी, हम बिलकुल बड़े अच्छे महाल में इसको semester को complete करेंगे, ठीक है, हम discussions किया करेंगे, आपको कोई भी problem है, आपने मेरे साहर के बात करनी है, आप कोई भी problem है अगर आपकी study related problem है, आप मुझे बस मेरा एक problem, मुझे बस एक चीज चाहिए आप लोग तरह से के, आप लोग मेरे साहर मुझे से कहते ना जूट ना भूने, आप मुझे जीट नहीं करें, आपका problem है, आप मुझे बता दें कि यह problem है, क्लास नहीं ले सकता या ले सकती, य assignment में थोड़ा बहुत आगे पिछे हो गया, delay हो गया, या कुछ इस तरह की बार, attendance का मसला है, मैं किसी किसम का कोई आपको जो है ना, वो problem create नहीं करूंगी, unless कि आप की तरफ से, कोई बहुत जो है ना, वो blunder नहीं मारा जाओ, ठीक है? मैं आपको during semester हर तरह का favor देने के मेरे लिए सारे students एक जैसे होते हैं, मैं किसी को extra favor नहीं करती हूँ, मैं किसी के साथ ग्रज नहीं निकालती हूँ, ठीक है? अलाम तो लिल्ला, यह चीज मेरी है, कि ना मैं किसी को favor करती हूँ, ना मैं किसी के साथ ग्रज निकालती हूँ, तो जो आप perform करेंगे, उस तरह के मांस आपको मिलेंगे, जो आपका रिजल्ट आएगा, वह 110 परसेंट आपकी अपनी परफॉर्मेंस के उपर होगा, उसमें मेरा हाथ कुछ नहीं होगा. तो ये चीज़ा माई में रखिएगा, कि आदत होती है कुछ स्टूरेंट की, कि फिर वो बाद में जो है न वो इस चीज़ को बहुत जादा इंसकरना शुरू करते हैं, कि जी पना ये चीज़ हो गई, वो चीज़ हो गई, आप यहां से नंबर बढ़ा दें, ये कर दें, वो फर्दें, तो बिटा, वो काम मैं नहीं करती हूं, मैं एक नंबर क्या मैं आदा नंबर भी नहीं बढ़ाती हूं, जो के अंडियो होता है, अगर तो वो वाकई justified है, कोई mistake है, human error है, तो वो मेरी खलती है, वो मैं उसको जुरूर cooperate करने के लिए प्यार हूं, लेकिन जो आपको ये कहूं, कि मैं पूरा semester आपको कुछ ना पढ़ाऊं, ठीक है, मैं आपकी classes दिना लो, या time पे ना आऊं, class लो, तो बस आप से गपे मार के चली जाओं, और मैं आपको ये कहूं कि बस आपने ना किसी को मेरी शिकायत नहीं लगानी, क्योंकि देखें, मैं बहुत मेरे साथ इस चीज को favor करेंगे मुझे, जब आपको एक चीज पढ़ाई नहीं जारी, और फिर मैं आप से exam भी ले रही हूँ, तो आप लोग तो मेरे साथ पढ़ोगे ना इस चीज पे, कि जब आपने हमें पढ़ाया नहीं है, हमारा एक नुकसान कर रही हैं आप, तो हम आपकी इस response जो आपकी जरूरत है, हम तो उसके लिए responsible नहीं है ना, आपके घर के हलाद हराब हैं, आपको दोब required है, आपको पैसे चाहिए हैं, तो आप पढ़ाएं, आप अपने जो पैसे हैं उसको हलाल करें, definitely हार बंदा यही कहएगा, तो यही चीज आप लोगों के अपनी responsibility है, at the end, आप अगर आके मुझे यह कहेंगे, कि देखें हमारा scholarship जया हो रहा है, तो बिटा हूँ responsibility मेरी नहीं है, आपका scholarship maintain रखना, वो आपकी अपनी responsibility, आपके grades आपकी अपनी responsibility है, not mine, ठीक है, यह चीज बहुत इच्छे से mind में रखिएगा, ताके हमारा जो relationship है न दुआएं देने पर भी उतराते, ऐसा भी हो चुका है, तो I hope, मैं hope करती हूँ आप लोगों के तरफ से, कि इन्शाला ऐसा नहीं होगा आप लोगों के तरफ से, और हमारा यह जितना भी time है, वो हम बड़े अच्छे से जो है ना उस बुझाते है, ठीक है, अच्छा, यह चुटी सी बातें पी, और attendance को better maintain जरूर कीजएगा, attendance के लिए यह है, क्योंकि यह online है, मुझे पता है, इसमे connectivity के issues आते है, electricity वगारा issues सारे के सारे आते हैं, तो ऐसा है कि मैं आपनों के लिए इतना favor कर रही हूँ कि आपको class में at least half an hour के लिए present होना जरूरी है, ठीक है, आपकी attendance जो है, उसको present mark कर दोंगे, अगर आप class में present नहीं है, और आप half hour से भी काम के लिए present है, तो फिर वो मैं consider करूंगी कि यह आपकी absent है, otherwise, अगर कोई problem है, और आप मुझे उसको बता दें, जी मेरा यह problem था, मैं इस वज़ए से जो है, वो class continue नहीं कर सकी, या मैं जो सची सची बता दें, मुझे कोई मसला नहीं है, कसम से मुझे आप लों के attendance के साथ कोई मसला नहीं है, मैं उन teachers में से नहीं हूँ, जिनको यह problem होता है, जी attendance class पर नहीं है, आप लोग ने पढ़ना है, मैंने पढ़ाना है, जिस कुछ और के class में आए, कुछ से नहीं पढ़न तो मैं किसी को फोर्स नहीं करें, attendance को मैं किसी को problem नहीं करें, आप मुझे आकर बता दें, कि यह problem है, अब जो मेरे करने वाली बात हैं थी, वो तो I think मैं सारी complete करती हैं आप लोग के साथ, तो अब अगर आप लोगों में से कुछ कहना चाहरा है, तो वो जरूर कहें, during class है ना, वो mute रहा करेंगे, यह मेरा थोड़ा से तरीका है, और जब class हम आप दिम्यान में आपको कोई भी question है, आप hand raise कर सकते हैं, या आप chat box में लिखके drop कर दें, ठीक है, at the end of the class, हम छोटा से discussion session किया करेंगे, उसमें आपके mics पी जो है, वो मैं unmute कर दूंगे, अगर आपक कित्रूं अगर बात करना चाहरे हैं, आप उस तरह से मेरा question पूछ सकते हैं, या जो आपने chat box में लिखके होंगे, वहां से मैं पढ़के आपको, तो answer करती है, ठीक है, तो अब मुझे यह पता दें कि आप लोगों में से अगर किसी ने कोई बात करनी है, कोई भी related studies है, आज की task को जो है न, वो जल्दी find up करते हैं, जी, अगर किसी का question है, आप hand grace करें के, अब अब अच्छी बात हो गई है, अच्छा, अब यह है कि आप लोगों के जो नाम है न, को मुझे इत्ता इत्ता याद होंगे, इत्ती जल्ली नहीं याद होंगे, और खास सर पर जब म उसको याद दखना तो ऐसा मुश्किल हो जाएगा, बट कोशिश करेंगे, कि हाँ, इतना जरूर है, कि जो class में बच्चे पार्टी से पेट करते हैं, और अच्छे से involved होते हैं, लेक्चर के दुरान, तो उनके नाम याद रहते हैं, ठीक है, तो कोशिश की जएगा कि हर ब LMS की बात रह गई, LMS आप लोगों का जो है, वो जल्दी ही अपडेट हो जाएगा, ठीक है, LMS अपडेट हो जाएगा, और उसके उपर आप लोगों की जो है, वो इस तफ़ा तो वैसे automatic enrollment है, वो आपकी होती रहेगी साथाती, और उसको मैं जितनी जल्दी हो सेगेगा, अ और इसके इलावा मैं email के द्रूर है, वो send करते हूं, ठीक है, तो email पे आपको, जो drive है, drive पे आपको link, जो recording है, वो भी आजाए करेगी, LMS पे उसका link हुआ करेगा, recording का, drive का, और जो, हाँ, एक और important चीज रह गई, वो है मेरे counselling hours, वो भी, इंशाल्ला मैं आपको next time, जो है कुछीज पूछनी है, तो वो भी आप पोच सकते हैं, वो सारा elements के उपर, जो है, वो uploaded होगा, और जितनी भी announcements होँगी, वैसे मेरी यादत है, कि मैं email करती हूं, लेकिन आप लोगोंने सारा elements भी check करना है, कोई भी announcement होगी, वो email और elements दोनों के उपर होआ करेगी, तो elements को और lectures कितने होंगे, बटा, lectures मैंने आपको बताया, यह जो आपके सामने work plan मैंने share किया था, हमने यह topics जो है, वो पढ़ने है, हो सकता है, इसमें से जो right now, जो work plan बना है, इसको मैंने हर chapter को दो-दो में divide किया हुआ है, बट हो सकता है, जो chapter छोटे हों, उसको हम एक lecture के अंदर भी cover कर सकते हैं, ठीक है, तो यह lecture number जो है ना, वो थोड़ा बहुत, जो आपका work plan है, उससे आगे पीछे हो सकता है, बट जो overall आपका जो semester का time है, उसी के अंदर हमने इसको cover भी करना है, इसी में हमने आपके labs भी arrange करनी है, और आपको free time भी जो है ना, वो paper से पहले आपके आपके पास होगा, तो हम इसको इसको इसमें complete कर लेंगे, ठीक है, लेकिन जो work plan के खायाता है, पढ़ना हमने यह सारे topic है, spine है और different आपके पास जो joints है, उन सारों को हमने cover पढ़े हैं, चलें जी, I hope के चीजें जो है, वो clear होंगी और हम अच्छे से जो है, वो एक अच्छा जो environment है, उसके साथ हम class को लेके चलेंगे, semester coin करेंगे, ठीक है वेटा, चलेंगे, अब ऐसे है कि जो हमारी next class होगी, that would be on, बला कब, Thursday को, Thursday को hot बजाए, ठीक है, तो इंशालला फिर हम तब मिलते हैं, और तब हम अपना जो पहला lecture है, वो शुरू करेंगे, that would be related on, जो peripheral nerves है, उन से related हो, ठीक है, तो उसको हम शुरू करेंगे, बाकि इंशालला, next lecture में मिलते हैं, और जो भी problems होगे, वो फिर हम साथ के साथ उसको share करेंगे, ठीक है भी तदी, अपना ख्याल करेंगे, रमजान है, दौाओं में याद रखिएगा, अल्ला तल्ह सब के लिए असानी करें, और सब के लिए, आप लोगों के लिए, एवन हमारा जो right now, मुल्क की condition बनी लिए, अल्ला तल्ह उसको भी जो है, ना हो हमारे हाट बेसा करेंगे, ठीक है बटा, अल्ला हाफ़ झाल के लिए, आप अल्ला है, आप लिए जो हमारान जो हमारा जो हमाराँ भी जाड़ा है, अल्ला तल्ह का लागों के लिए और साफ़ आहाट।